Hello friends, good evening, welcome to ambitiousbaba। जैसा कि हम लोगों ने डिसाइड किया था कि हम लोग कंप्यूटर क्लासेस की सीरीज़ लेके आ रहे हैं, तो कंप्यूटर क्लासेस का पहला सीरी, पहला सीरीज़ का पहला जो टॉपिक हम लोग आज डिस्कस करेंगे। तो जैसे कि हम लोग, मैंने इंट्रोडक्टरी वीडियो में आपको बताया था कि कंप्यूटर क्लासेस में हम लोग क्या-क्या कवर करेंगे, ठीक है। एक बार उसको फिर से रिपीट करते हैं, ठीक है। सो क्लास वन, आज जो पहला क्लास है, इस पहले क्लास में हम लोग Fundamental of Computers देखेंगे, generation of the computer and the classification of the computer. ये देखो, ये बहुत ही छोटी सी टॉपिक है और जितने भी आप लोग सभी लोग प्रिपरेशन कर रहे हो और इस टॉपिक को आप लोगों ने कवर किया होगा या देखा होगा, जानते होंगे इसको। लेकिन मैं इस कंप्यूटर के क्लास का ambitiousbaba.com की तरफ से आपको बेसिक से स्टार्ट करके कंप्यूटर के लास्ट टर्मिनोलॉजी तक लेके जाऊंगा, ठीक है। तो मैं ये मान के चल रहा हूँ कि आपको कंप्यूटर का कुछ भी नॉलेज नहीं है, आपने कंप्यूटर पहली बार सुना है और कंप्यूटर आप पहली बार देख रहे हो। और इस तरीके से हम लोग क्लास को स्टार्ट करेंगे कि यहाँ से अब आपकी जो भी प्रिपरेशन होगी वो हमारे नॉलेज में होगी, हम लोग जैसा बताएंगे वैसे होगी। देखो, सबसे पहला वर्ड जो कंप्यूटर क्लासेस का है, कंप्यूटर। कंप्यूटर कंप्यूटर एक इलेक्ट्रॉनिक मशीन है। इलेक्ट्रॉनिक इलेक्ट्रिक मशीन क्योंकि पावर से चलती है, इलेक्ट्रॉनिक मशीन क्योंकि पाँच वोल्ट से चलती है। देखो, एक डिफरेंस तो यहीं पर आपको बता देता हूँ कि इलेक्ट्रिक कोई भी चीज़ पाँच वोल्ट से ऊपर अगर ऐसे इलेक्ट्रिक मशीन होती है, ठीक है, जैसे लाइन, सप्लाई, बिजली, इलेक्ट्रॉनिक उसको जो समझो पाँच वोल्ट से नौ वोल्ट के बीच में जो खेलते हैं, ये डिफरेंस नहीं है, ये आपको बस समझने के लिए पाँच वोल्ट से नौ वोल्ट डीसी में जो खेलते हैं उसको इलेक्ट्रॉनिक डिवाइस बोलते हैं। इलेक्ट्रॉनिक डिवाइस और भी है, उसको एक्सप्लेन करेंगे आगे, ठीक है। तो कोई भी कंप्यूटर एक इलेक्ट्रॉनिक मशीन है, इलेक्ट्रिक मशीन है, that can be instructed to carry out the sequences of the arithmetic and the logical operation. एक ऐसा मशीन जो आपके अर्थमेटिक कैलकुलेशंस और लॉजिकल ऑपरेशन दोनों को ऑटोमेटिकली सॉल्व करके कंप्यूटर प्रोग्रामिंग से, कंप्यूटर प्रोग्रामिंग से रिजल्ट निकाले, आउटपुट निकाले, उसे कंप्यूटर बोलते हैं, ठीक है। अब आपको इस पूरे लाइन में कुछ भी समझ में नहीं आया, ऐसा मैं मान के चल रहा हूँ, आपको कुछ भी समझ में नहीं आया। अब मैं आपको इस वर्ड को तोड़ के समझाता हूँ। अर्थमेटिक, अर्थमेटिक्स कोई भी एडिशंस, डिलीशन, सब्ट्रैक्शंस, मल्टीप्लिकेशन, सब कुछ अर्थमेटिक होता है। जैसे अब मैं यहाँ बात कर रहा हूँ one plus one is equal to two, तो ये आपका अर्थमेटिक ऑपरेशन हुआ। वन प्लस वन आपका अर्थमेटिक ऑपरेशन हुआ। क्यों? क्योंकि यहाँ पर प्लस है, माइनस है, इंटू है, मल्टीप्लाई है, डिवीजन है, सब कुछ आपके अर्थमेटिक ऑपरेशन होते हैं। अब मैं यहाँ पे बोलता हूँ कि कि A is greater than B, so this is the logical operation, या if A is greater than B, so this is the logical operation. तो यहाँ दो डिफरेंस आपको समझ में आया, दो वर्ड यहाँ पे लिखा हुआ था, अर्थमेटिक मतलब, अर्थमेटिक मतलब जो अर्थमेटिक कैलकुलेशन है, लॉजिकल कैलकुलेशन, लॉजिकल कैलकुलेशन क्या होता है, एंड और इफ यस बट, सब कुछ लॉजिकल ऑपरेशन है। तो जो इस दोनों तरह की कैलकुलेशन और दुनिया की कोई भी कैलकुलेशन सिर्फ इसी दो चीज़ों पे डिपेंडेंट है, एक अर्थमेटिक और एक लॉजिकल। जैसे कि आप सिंपल सोचो, यदि इस बार 2020 में कोरोना नहीं आया होता तो, कोविड नहीं आया होता तो, तो यदि से आपने स्टार्ट किया मतलब इफ से आपने स्टार्ट किया मतलब क्वेश्चन आपके यहाँ से स्टार्ट हुआ, ये लॉजिकल ऑपरेशन हुआ। आप मुझे बताओ कि इनकम टैक्स आपको कितना देना होगा, इनकम टैक्स आपको कितना देना होगा, ये क्वेश्चन आ गया। कितना देने का मतलब है कि आपकी अर्थमेटिक कैलकुलेशन आ गई। तो कोई भी क्वेश्चन अगर आपके मन में आता है, या तो वो अर्थमेटिक होगा या तो लॉजिकल ऑपरेशन होगा। तो जो भी arithmetic logical operation automatically computer programming से किया जाए उसे computer बोलते हैं, ठीक है, क्लियर। फिर computer को हम अब यहाँ पे ब्रेक करेंगे। computer के यहाँ पे तीन मेन कंपोनेंट की सिर्फ बात करेंगे, सिर्फ तीन मेन कंपोनेंट की बात करेंगे और इसी में पूरे computer हम लोग समझेंगे। पहला इनपुट, दूसरा आउटपुट और तीसरा processing unit, PU, processing unit हम लोग बोलेंगे। प्रोसेसिंग यूनिट के अंदर के जो कंपोनेंट होते हैं उसको हम लोग आगे देखेंगे। आप बस इतना समझो कि अभी हम लोग सिर्फ ब्रॉडली तीन चीजों में computer को बांट रहे हैं। पहला इनपुट चीज, दूसरा आउटपुट और तीसरा प्रोसेसिंग यूनिट, ठीक है। तो common, commonly consisting of the digital circuitry that accepts input, stores and generates output. जैसा कि मैंने बात किया कि एक ऐसा डिवाइस जो कि डिजिटल सर्किटरी को कंपोनेंट, डिजिटल सर्किटरी को कंसिस्ट किया हुआ है, जो कि कुछ इनपुट एक्सेप्ट करता है और कुछ आउटपुट देता है in the forms of number, text, graphic, voice, video files, electrical signals, whatever that is the format of output, doesn't matter, ठीक है। यहाँ पे आपका ये चीजें क्लियर हो गई। देखो अभी आप बस सुनो, आपको जब लिंक करोगे तब आपको समझ में आ जाएगा। तो ये क्वेश्चंस आज यहाँ पे हम लोग कुछ क्वेश्चंस भी डिस्कस कर लेते हैं जो कि बहुत ही एकदम सिंपल, एक मार्क से एकदम इजीली पूछा जा सकता है। फादर ऑफ computer सब लोग जानते हैं, Charles Babbage. Father of the modern computer Alan Turing. Basic architecture of the computer John von Neumann, इनका बहुत इंपॉर्टेंट रोल था 1947 से 49 के बीच में, ठीक है। फर्स्ट प्रोग्रामर, ये नाम याद रखना, first programmer lady Ada Lovelace 1880 में। फर्स्ट इलेक्ट्रॉनिक computer एनियाक 1946, जेपी एकर्ट और J W Mauchly, first electronic computer, ठीक है। और first computer for the home user introduce in the IBM in 1981। तो ये क्वेश्चंस आपके ऑब्जेक्टिव के लिए हैं, आप उसको तैयार कर लो यहाँ पे देख के, चाहो तो स्क्रीनशॉट ले लो या आप पीडीएफ में देख लेना, जैसा कि पीडीएफ उन्होंने बताया ambitiousbaba डॉट कॉम की साइट पे मिलेगा।
तो कैसे computer इवॉल्व कैसे हुआ? और देखो computer को बहुत लोग इसको बहुत सिंपल तरीके से बोलते भी हैं, एक कॉमन ऑपरेटिंग मशीन, एक common operating machine purposely use for the technical and educational researches, ठीक है। हालांकि इसका फुल फॉर्म नहीं है, लेकिन इसको एक समझने के लिए आप समझ सकते हो कि इसको बोला जाता है एक common operating machine purposely use for the technical and educational research. बहुत लोगों को पता भी नहीं है, ठीक है। तो Generations की बात करते हैं। Generations क्या होता है? Generations ये होता है जैसे कि आपकी फैमिली में है ना, आपके दादाजी, फिर आपके पापा और फिर आप, बोलते हैं कि ये थर्ड जनरेशन है। थर्ड जनरेशन मतलब कि कैसे कैसे इवोल्यूशन हुई थी, जनरेशन कैसे आगे बढ़ी, ठीक है। जनरेशन मतलब पहले कुछ आया, फिर उसका कुछ एडवांसमेंट आया, वो सेकंड जनरेशन, फिर उसका कुछ एडवांसमेंट आया, वो थर्ड जनरेशन, फिर उसका कुछ एडवांसमेंट आया, फोर्थ जनरेशन। तो वैसे जब हम लोगों ने computer की जो हिस्ट्री स्टार्ट की और computer अभी जिस स्टेज पे पहुंचा है, तो computer ने टोटल पांच जनरेशन को अभी तक ट्रैवल किया है, फाइव जनरेशन। तो पहले जनरेशन की बात करते हैं, जो फर्स्ट जनरेशन की बात करते हैं, देखो ये सब चीज़ें इंपॉर्टेंट है, कभी कभी इस पर एक छोटे से ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन, एक क्वेश्चन, दो क्वेश्चन पूछा जा सकता है। तो पहला जनरेशन ऑफ द computer अगर देखोगे तो 1946 से 1959 के बीच रहा। ये जो 13 साल का, 13 ईयर का जो ड्यूरेशन था, first years of the generation, first year generation of the computer, ये जेपी एकर्ट और जे डब्ल्यू मॉकी, इन्होंने पहला सक्सेसफुल इलेक्ट्रॉनिक computer बनाया, एनियाक, इनियाक, ठीक है। ENIAC stands for the electronic numeric integrated and the calculator, ठीक है। It made use of the vacuum tubes which are the only electronic component available during those days, ठीक है। अब इस फर्स्ट जनरेशन की आप बात समझो, यहाँ पढ़ने के लिए आपने पढ़ लिया। फर्स्ट जनरेशन में क्या होता था, जैसे मैंने आपको बताया ना कि इनपुट, आउटपुट और प्रोसेसिंग यूनिट यही होती थी। तो इसमें जो इनपुट था, इसमें इनपुट था यानी कि या जो मेमोरी जो थी, मेमोरी, वो मेमोरी थी वैक्यूम ट्यूब्स के साथ। वैक्यूम ट्यूब से मैग्नेट्स को कंट्रोल किया जाता था, मैग्नेट्स को कंट्रोल किया जाता था, और मैग्नेट कंट्रोल जो होते थे उसको पंच करते थे, डेटा को पंच करते थे और मेमोरी में वो सेव हो जाता था, ठीक है। इसका मतलब कि कौन सा मैग्नेटिक, कौन सा डाउन स्विच अप है, कौन सा स्विच डाउन है, ऐसा करके मैग्नेटिक कंट्रोल किया जाता था through vacuum tubes, through vacuum tubes magnetic control किया जाता था मेमोरी के लिए। तो ये जो बहुत बड़े बड़े थे, अगर आप लोगों को कभी टाइम मिले तो आप बस ये गूगल पे इमेज पे अगर सर्च करना कि फर्स्ट जनरेशन ऑफ Computers देखिएगा तो आपको दिखेगा इतने बड़े बड़े आपको बॉक्स दिखेंगे, इतने बड़े बड़े और रैक्स दिखाई देगा, वहाँ पे वैक्यूम ट्यूब से वैक्यूम ट्यूब्स कंट्रोल करता था कि कौन सा मैग्नेटिक वाल्व कब खुलेगा और कौन से मैग्नेटिक वाल्व से जो है मैग्नेट जो है पंच हो जाते थे, तो मेमोरी में सेव हो जाता था। अगर वन सेव करना है तो आपको यहाँ पे ये सिग्नल क्लोज हो गया, ये सिग्नल क्लोज हो गया, उसने एक लाइट को ऑफ कर दिया, यहाँ पे स्टोर हो गया, ठीक है। तो जनरली इसमें जो वैक्यूम ट्यूब्स को जो हीट करते थे वो हीट करते थे बहुत इलेक्ट्रिक बल्ब से, इलेक्ट्रिक बल्ब से हीट करते थे।
ये इलेक्ट्रिक बल्ब बहुत फ्यूज होता था, बहुत फ्यूज होता था, बहुत कॉस्टली अफेयर है, बहुत कॉस्टली अफेयर था ये first generation of the computer. तो बाद में इसको नाइन थर्टीन ईयर्स के बाद जब यूज हो गया, जब लोगों को थोड़ा सा यूज करने की आदत होगी, कैलकुलेटर की तरह यूज होने लगा, फिर सेकंड जनरेशन इसका आया 1959 में। Second generation of computer based on the transistor. अब यहाँ पे वैक्यूम ट्यूब्स अपने वन टेंथ, वन टेंथ स्पेस को रिड्यूस हुई और वो कन्वर्ट हो गया ट्रांजिस्टर्स में, ट्रांजिस्टर्स में, ठीक है। या इसके, इसका computer का एग्जांपल कौन का थे? इस computer का एग्जांपल था ये हनीवेल थे, आईबीएम, सीडीसी, इस समय तक कुछ कंपनियां जो है स्टार्ट की करने के लिए, ठीक है। जो पहला जो ट्रांजिस्टर जो हुआ था वो, अच्छा यहाँ पे लिखा हुआ नहीं है, लेकिन जान लो जो पहला ट्रांजिस्टर जो इंट्रोड्यूस किया गया था, जो टेस्टिंग हो रही थी, वो बेल लैब्स में हुई थी, बेल लैब्स में हुई थी, ठीक है। तो यहाँ पे अब ट्रांजिस्टर जो था वो वैक्यूम ट्यूब से बहुत ही सुपीरियर था। वो क्या करता था कि जो भी जो फर्स्ट जनरेशन computer के जो भी मेमोरी के स्टोरेज थी उसकी स्पीड बढ़ा दिया था, उसकी रिलायबिलिटी बढ़ गई थी। वैक्यूम ट्यूब्स में बल्ब फ्यूज होने के बहुत चांसेस थे, डेटा आपके मिसमैच होने के चांसेस थे। लेकिन सेकंड जनरेशन computer में क्या हुआ कि जनरली इन्होंने इनपुट के लिए, इनपुट के लिए इन्होंने बिलीव किया पंच कार्ड पे। पंच कार्ड्स, पंच कार्ड्स एक कार्ड, देखो एक ऐसे कार्ड टाइप का होता था, एक मिनट, ऐसे कार्ड टाइप का होता था, इसमें बहुत सारे होल्स रहते थे, इसमें आपको जो भी पंच करना है आप उसको लेकर पंच करते थे, तो अगर वो सीरीज, जैसे वो सीरीज पाता था वैसे वो डेटा पंच कर देता था, ठीक है। इतना टेक्निकली आपको जानने की जरूरत नहीं है, आपको जब हम आगे के वीडियो में बताएंगे तो हमको बताएंगे। अच्छा ये आपको पता होगा computer, computer को नहीं पता ए क्या है, computer को नहीं पता बी क्या है, computer को सिर्फ दो चीज पता है, वन और जीरो। Computer सिर्फ बाइनरी पे काम करता है, आप कुछ भी डाल दो, कुछ भी लिख दो, computer लिख दो, जनरेशन लिख दो, computer इसको बाइनरी में तोड़ के अपने पास रखता है। Computer में जो भी डाटा स्टोर होता है वो बाइनरी फॉर्मेट में होता है, बाइनरी फॉर्मेट में मतलब वन और जीरो। इसी के सीरीज, इसी के पैटर्न्स को, जैसे ए के लिए इसका पैटर्न है वन जीरो, बी के लिए इसका पैटर्न है जीरो वन। अब हमको यहाँ पे लिखना है अबा, अबा, तो वो computer से स्टोर करता है one zero zero one one zero, one zero A B A. ये एग्जाम्पल के तौर पे आपको बता रहा हूँ, ठीक है। Computer डेटा कैसे स्टोर करता है। फिर आती है बात थर्ड जनरेशन की। थर्ड जनरेशन का जो जो टाइम था वो था 1965 से 1971 तक। और 1965 से 1971 में जो ट्रांजिस्टर जो थे, ट्रांजिस्टर कन्वर्ट हुआ इंटीग्रेटेड सर्किट में, आईसी में। और यहाँ पे रिवॉल्यूशन आया, यहाँ पे रिवॉल्यूशन आया, क्योंकि पहले जो एक ट्रांजिस्टर और दो ट्रांजिस्टर थी, इंटीग्रेटेड सर्किट, एक इंटीग्रेटेड सर्किट में कई ट्रांजिस्टर्स को एम्बेड किया जा सकता था, ठीक है। तो और छोटा हुआ। बेसिकली किसी चीज़ के भी जनरेशन जो आ रही थी वो उसका मेन कारण क्या था कि स्पीड को बढ़ाना, एफिशिएंसी को बढ़ाना computer की और स्पीड को कम, स्पीड को बढ़ा देना और साइज को घटाते जाना। तो ये जनरेशन का जो मेन फंडा था, जो भी जनरेशन आते गया उसका दो चीज़ था कि स्पीड को इंक्रीज करना, computer की एफिशिएंसी को इंक्रीज करना और computer के साइज को रिड्यूस करते चला गया। तो ये तीन चीज़ें होती गई हर जनरेशन में, यही तीन इफेक्ट किया, ठीक है। तो थर्ड जनरेशन जब इंटीग्रेटेड सर्किट पे बात आई, इंटीग्रेटेड सर्किट क्या है बेसिकली? इंटीग्रेटेड सर्किट जो है basically it's a it's a chip circuit जिसमें बहुत सारे ट्रांजिस्टर्स को एम्बेड किया जाता था। ये इलेक्ट्रॉनिक इलेक्ट्रॉनिक डिवाइस है, ठीक है, इंटीग्रेटेड सर्किट। यहाँ पे ये चेंज हुआ। उसके बाद से जैसे कि पहले vacuum tube, vacuum tube replace होकर पहुंचा ट्रांजिस्टर में और ट्रांजिस्टर्स को, कई ट्रांजिस्टर्स को एम्बेड करके बना दिया गया इंटीग्रेटेड सर्किट। उसी तरह कई इंटीग्रेटेड सर्किट्स को एम्बेड करके बना दिया गया माइक्रो प्रोसेसर, माइक्रो प्रोसेसर, ठीक है। फोर्थ जनरेशन में, फोर्थ जनरेशन में क्या आया? माइक्रो प्रोसेसर, ठीक है। A microprocessor is used in the computer for any logical and the arithmetic functions to be performed in any program. GUI technology जो है एक्सप्लॉइट किया गया to provide the more comfort to the user. अब यहाँ पे जो कि आप पहले के computer से देखते थे ना, कमांड लाइन इंटरफेस आप जानते हो, कमांड लाइन इंटरफेस मतलब होता है पूरी पूरी जो कोडिंग आपको दिखती होगी स्क्रीन, वो black white black white black white करके। तो यहाँ पे जीयूआई का कोई कंसेप्ट नहीं था। अगर आपको वर्ड खोलना होता था, वर्ड अगर खोलना है, मान लो सपोज एग्जांपल दे रहा हूँ, कोई एक एप्लीकेशन खोलना है तो आपको कमांड लाइन में लिखना था ओपन वर्ड एंटर सेव, इस तरह करके आप कमांड लिखते आते थे, एंटर हिट करते थे तो आपका ऐसे ऐसे खुलता जाता था। फोर्थ जनरेशन में ये रिप्लेस हुआ जीयूआई में। अब यहाँ पे अगर आप, आप वर्ड खोलते हो तो क्या है, बस एक सिंपल सा एक आपको डॉक्यूमेंट ऐसे दिखता है, यहाँ पे डब्ल्यू लिखा रहता है, आप समझ जाते हो ये वर्ड है, आप इस पर डबल क्लिक करते हो, डबल क्लिक करते हो तो वर्ड फाइल खुल जाता है। तो there is a difference between a C L I and G U I, ठीक है, इस चीज़ को याद रखना। एक बार मैं इसको फ्रेश क्लियर करके वो लिख देता हूँ, C L I versus G U I. C L I is a command line interface and the G U I is a graphical user interface. Graphical user interface user की कंफर्टेबिलिटी की बनाई गई है, सिर्फ एक आइकॉन्स को देखते हो और आइकॉन्स पे क्लिक करके एक्सेस कर, प्रोग्राम को एक्सेस कर लेते हो। सी एल आई में आप जो है आपको आइकॉन्स नहीं दिखता है, सी एल आई केस में आप कमांड लिखते हो और कमांड से आप चीज़ों को, एप्लीकेशन को एक्सेस करते हो, ठीक है, क्लियर। तो फोर्थ जनरेशन में माइक्रो प्रोसेसर आया।
फिर आया और जो अभी चल रहा है फिफ्थ जनरेशन। फिफ्थ जनरेशन देखो, फिफ्थ जनरेशन में बहुत चीज़ें चेंज होती गई। फिफ्थ जनरेशन में एआई आया, आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस आया, पहले से प्रोग्रामिंग फिट की गई, computer बनाया गया, रोबो देखा है आप लोगों ने मूवी, रोबो एक आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस है, ठीक है। इस तरीके की चीज़ें को डेवलप करने लगी। computer का एक अपना नॉलेज डेवलप करने की कोशिश की गई, computer की एक अपनी नॉलेज हो, computer कैसे रिएक्ट करेगा, computer उस पर क्या कैलकुलेट करेगा, computer के अंदर क्या रिस्पॉन्स आएगा। हालांकि सब कुछ एक प्रोग्रामिंग के तहत उसमें लिखा हुआ है, फीड किया गया है। इसलिए बोलते हैं कि human mind is more intelligent the computer mind, क्योंकि computer माइंड क्या है, computer माइंड में तो ह्यूमन के ही सारे सारे आ, सारे डिजाइन्स को, सारे आर्किटेक्चर्स को डाला गया है कि इस पे क्या बिहेव करना है, इस पे क्या बिहेव करना है, इस पे क्या बिहेव करना है, ठीक है। तो वो चीज़ें जो फिफ्थ जनरेशन के अंदर आई। तो generation is based on the ultra large scale integration. तो अगर अब यहाँ पे एक बार फिर से अगर रिपीट करते हैं, जैसे कि डेस्कटॉप, लैपटॉप, नोटबुक्स, ये सब आएगा, ठीक है। यहाँ पे बिल्कुल छोटा हो गया, आप देखते ही हो पहले जो पूरी पूरे एक रूम की साइज की जो computer रहती थी वैक्यूम ट्यूब्स के कारण, अब वो आपके रूम में कितने भी लैपटॉप्स और कितने Computers रखे जा सकते हैं बहुत आराम से, कितना छोटा हो गया, ये साइज रिड्यूस हो गया। और बात जहाँ तक बात करते हैं फर्स्ट जनरेशन में वैक्यूम ट्यूब्स, वैक्यूम ट्यूब्स को रिप्लेस करके सेकंड जनरेशन में ट्रांजिस्टर, ट्रांजिस्टर्स को क्लब करके बनाया गया इंटीग्रेटेड सर्किट, और इंटीग्रेटेड सर्किट को क्लब करके बनाया गया माइक्रो प्रोसेसर, माइक्रो प्रोसेसर और माइक्रो प्रोसेसर को फिर क्लब करके बनाया गया ultra ultra large scale integration, ठीक है। तो हम लोग स्टेज वन से स्टेज फाइव पे पहुंच गए, जनरेशन वन से जनरेशन फाइव पे पहुंच गए, ठीक है। फिर बात आती है क्लासिफिकेशन ऑफ computer की। देखो क्लासिफिकेशन ऑफ computer, देखो computer का क्लासिफिकेशन कई तरीकों से किया जाता है। Computer क्लासिफिकेशन ऐसे एक एग्जांपल आप ऐसे इस तरह के क्वेश्चंस बिल्कुल ही आप एक्सपेक्ट मत करना कि आएगा कि टाइप्स ऑफ computer बताओ। टाइप्स ऑफ computer कुछ वर्ड ही नहीं है, ये क्लासीफाई करने के बहुत बहुत सारे तरीके होते हैं, बहुत सारे पैरामीटर्स होते हैं। तो एक समझने के लिए आप ये समझो कि डिजिटल computer जहाँ पे mostly commonly use type of the computer, जहाँ पे इंफॉर्मेशन और क्वांटिटीज को डिजिट्स और बाइनरी नंबर से रिप्लेस किया गया, मैकबुक, लैपटॉप या कुछ भी, ठीक है। एनालॉग computer केस में एनालॉग एनालॉग वोल्टेज, रोटेशंस, इस चीज़ से भी जो कैलकुलेट किया। अगर आप घर का जो पहले का जो थर्मोमीटर होता था, थर्मोमीटर उसके उसको भी आप देखते थे ना, जब वो इसकी जब वो पारा जब वो हाई होता था एच जी, उसमें जो एच जी है मरकरी, जब उसका पारा अप होता था टेम्परेचर को बढ़ाने के लिए, वो क्या है, वो भी तो एक कैलकुलेशन बेस्ड है कि जितना भी टेम्परेचर सेंस करेगा उस टेम्परेचर को उसमें दिखलाएगा। तो उस तरह का वो एनालॉग प्रोसेस है, ठीक है। फिर आपका आता है एनालॉग क्लॉक। आपके घर में क्लॉक होगा, घर में भी क्या है, घर में भी आपको पता है कि पीछे के जो मोटर्स लगे हुए हैं वो उसको बताता है कि ऐसे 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 करके टिक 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 करके आगे बढ़ते रहो, और यहाँ पे ये आपका आवर्स है, ये आपका मिनट्स है, और ये आपकी सेकंड की नीडल है, ठीक है। तो ये सब चीज़ें क्या है, ये सब भी तो एक computer है, ये सब भी तो कुछ आउटपुट दे रही है, लेकिन ये आउटपुट क्या दे रही है, कंटिन्यूअस फॉर्म में दे रही है। तो कंटिन्यूअस फॉर्म में जो चीज़ें देती है, कंटिन्यूअस मतलब ऐसे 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 करके बढ़ रही है ना। और डिस्क्रीट क्या होता है, डिस्क्रीट होता है जैसे कि आप टाइम देखते हो, आपको लगता है कि सिक्सटीन फिफ्टीन, फिर थोड़ी देर बाद देखोगे 16 20, ऐसे करके। These are the discrete, ठीक है। तो digital computer is totally different from the analogue computer. Analogue computer बिल्कुल बिल्कुल ही एब्सोल्यूट है, एनालॉग computer कोई कंसेप्ट नहीं है, ठीक है। फिर आती है हाइब्रिड computer. हाइब्रिड computer जिसमें आपकी डिजिटल और एनालॉग दोनों की प्रॉपर्टी को यूज किया जाए। ये क्लासिफिकेशन ऑफ computer बिल्कुल ही इंपॉर्टेंट नहीं है, आप इसको इग्नोर कर सकते हो, बस आप जानने के लिए समझ लो। ये इंपॉर्टेंट है। साइज के साइज पे डिपेंडेंट होकर computer का क्लासिफिकेशन कैसे किया गया। तो क्लासिफिकेशन देखो, mainframe computer, mainframe computer क्या है? Mainframe computer very large computer capable of the handling and processing very large amount of the data quickly. Banking के बैंकिंग के जो साइट्स, बैंकिंग के जो Computers होते हैं, सर्वर्स होते हैं, वो जनरली मेन फ्रेम पे होते हैं बैंक्स के। इसका क्या है, इसका सबसे बड़ा एडवांटेज ये है कि डेटा को प्रोसेस बहुत क्विकली करता है, डेटा को प्रोसेस बहुत क्विकली करता है, ठीक है। तो बैंकिंग के सर्वर्स आप चाहे वो SBI का हो या वो आईसीआईसीआई बैंक का हो, चाहे वो एचडीएफसी बैंक का हो, जनरली वो मेन फ्रेम computer पे उसके डेटाबेस को रखे थे। डेटाबेस को क्यों रखते हैं? क्योंकि इजीली एक्सेस हो जाता है, ठीक है, क्विकली एक्सेस हो जाता है, इजीली नहीं। फिर आती है बात मिनी computer की। मिनी computer में जिसमें आप माइक्रो computer से लार्जर होता है, ठीक है, मतलब ये चीज़ें मिनी computer, मिनी क्या है, माइक्रो क्या है, माइक्रो मिनी में छोटा बड़ा कौन होता है? माइक्रो जो होता है छोटा होता है मिनी से, ठीक है। पर्सनल computer आप जानते हो, पर्सनल computer जो भी आप घर में रखते हो उसको पर्सनल computer, पर्सनल computer है। जो ऑफिस में देखते हो, घर पे रखते हो, पर्सनल computer, आपका लैपटॉप, computer, ये सब आपके वो हैं, ठीक है। ये सब जो रिलेटिवली इनएक्सपेंसिव है किनसे, as compare to the micro computer and the mainframe computer. इससे अगर आप कंपेयर करोगे तो माइक्रो computer क्या है, जैसे जैसे आप साइज को छोटा करते जाओगे वैसे वैसे computer होता जाएगा। देखो अब तो टैब आ गया है, सब कुछ का ज़माना आ गया है, मोबाइल में ही, एंड्रॉयड मोबाइल में ही आपको सारी फैसिलिटी मिल जा रही है। तो इस तरह करके ये सब चीज़ें साइज छोटी हुई है। फिर सुपर computer, सुपर computer बहुत fastest type of the super computer होता है। जनरली इसको, इसको जनरली उसमें वहाँ रखते हैं जहाँ पे बड़े बड़े, जैसे इसरो है, डीआरडीओ है, जहाँ पे बहुत बड़े बड़े डाटा को इजीली प्रोसेस करना पड़ता है, बहुत जल्दी प्रोसेस करना होता है, वहाँ पे सुपर Computers रखा जाते हैं, ठीक है। परम एक सुपर computer का नाम है, कभी कोई क्वेश्चन पूछ सकता है इसमें से कौन सा सुपर computer है, तो परम जो है इंडियन गवर्नमेंट ने रखी थी, ठीक है, उसका नाम परम था, ठीक है। हम्म, तो ये है आपका पूरा पूरा computer का बेसिक क्लासेस। अब इसके बाद से जो भी हम लोग वीडियोस बनाएंगे, यहाँ पे टॉपिक देख रहे हो computer हार्डवेयर। अब यहाँ पे मैं आपको एक्सप्लेन करूंगा कि इनपुट और आउटपुट से मैं क्या कहना चाह रहा था। जैसे कि आप किसी भी चीज़ को computer में प्रोसेस करने के लिए डालते हो, जिस भी तरीके से डालते हो उसको इनपुट बोलते हैं, और जिस भी फॉर्मेट में आप इसका रिजल्ट पाते हो उसको आउटपुट बोलते हैं, ठीक है। अब इनपुट, अगर मैं आप लोगों से पूछूं कि इनपुट डिवाइस क्या है, तो इनपुट डिवाइस है माउस।
कीबोर्ड। क्यों? क्योंकि आप इससे डेटा को प्रोसेस करने के लिए computer में डालते हो। आउटपुट डिवाइस क्या है? आउटपुट डिवाइस आपका खुद का एक मॉनिटर, आपका मॉनिटर आउटपुट डिवाइस है, आपका प्रिंटर या आउटपुट डिवाइस है। तो ये सब छोटे छोटे एग्जांपल्स हैं इनपुट और आउटपुट डिवाइस के, जो कि लोग कंफ्यूज जाते हैं कि इनपुट डिवाइस क्या है। जैसे कि अब आप, अभी आप लोग उसमें एक चीज़ पूछूंगा, आप लोग इसको सोच के रखना, नेक्स्ट क्लास में हम लोग इसको स्टार्ट करेंगे। जो हार्ड डिस्क होता है, हार्ड डिस्क, हार्ड डिस्क क्या इनपुट डिवाइस है या आउटपुट डिवाइस है? हार्ड डिस्क सबके पास होगा, जितने भी लोग computer यूज करते हो। क्या ये इनपुट डिवाइस है या आउटपुट डिवाइस है? इस क्वेश्चन का आंसर आप लोग सोच के रखना, हम लोग क्लास टू में इसको कवर करेंगे computer हार्डवेयर में। Till then keep your preparation well. और अगर आप लोग को इसका एक PDF है, PDF रखा हुआ है हम लोग के ambitiousbaba.com के साइट पर, टेस्ट ambitiousbaba.com नहीं, ambitiousbaba.com के साइट पे इसका PDF रखा हुआ है। जितने भी चीज़ें को हम लोगों ने कवर किया है वो उसका आपको PDF को फॉरन मिल जाएगा। ये बहुत ही नॉमिनल चार्ज है, दस रुपये का है, ठीक है। इसको आप लोग देख लेना, इसको ले लो। और इसमें मॉक क्वेश्चन है, मॉक क्वेश्चंस हम लोग वीडियो क्लास में भी प्रैक्टिस करेंगे, इसके लिए आप श्योर रहना। Okay, thank you.